Hello friends, welcome to Dollyan Kitchen. आज मैं लेके आई हूँ ब्रेड से बनी ऐसी आइसक्रीम की recipe जो आप देख सकते हैं। ये आइसक्रीम बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाली आइसक्रीम बनी है और बहुत ही कम सामान में बन के तैयार होता है। अगर आप एक बार बना लेंगे तो इसको बार बार बना के खाने का आपका मन करेगा। तो यहाँ पे मैंने एक गिलास दूध लिया है। दूध को हम रख देंगे गर्म होने के लिए और इस आइसक्रीम को बनाने में ज़्यादा सामान की भी ज़रूरत नहीं होती और बहुत ही टेस्टी आइसक्रीम बन के तैयार होती है। तो फ्रेंड्स यकीन मानिए इस आइसक्रीम को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पे मैं तीन ब्रेड ली हूँ। तो ब्रेड के कॉर्नर्स को हम कट कर लेंगे क्योंकि इस आइसक्रीम में कॉर्नर्स को नहीं डालना है। कॉर्नर से आप एक अच्छी मिठाई भी बना सकते हैं, बहुत ही अच्छी अच्छी मिठाइयाँ बनती हैं इससे। तो हम ब्रेड को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे और तोड़ने के बाद इसको हम ग्राइंड कर लेंगे बिल्कुल पाउडर की तरह। तो यहाँ पे मैंने ग्राइंड कर लिया है और इधर दूध भी हमारा गर्म हो चुका है, उबाल आ गया है। तो अब हम ब्रेड क्रम्स को थोड़ा-थोड़ा डालेंगे। तो ब्रेड क्रम्स डालने से पहले हम इसमें दूध में डालेंगे चीनी। तो यहाँ पे मैंने चार बड़े चम्मच में चीनी ली हूँ। तो चीनी हमारा मेल्ट हो चुका है। अब इसमें हम ब्रेड क्रम्स डालेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा हम ब्रेड क्रम्स को डालते जाएंगे और चलाते जाएंगे। अगर एक बार हम ब्रेड क्रम्स को डाल देंगे तो ये ख़राब हो जाएगा, तो थोड़ा-थोड़ा डालते रहिए और फिर इसको चलाते रहिए। तो यहाँ पे मैंने सारा डाल दिया है। अब इसको हम चलाते हुए इसको गाढ़ा होने तक पकाएंगे। तो बहुत ही ये जल्दी बन के तैयार हो जाता है। आप देख सकते हैं ब्रेड क्रम्स डालते ही ये गाढ़ा होने लगा है। तो यहाँ पे एक छोटे चम्मच से मैंने इलायची का पाउडर लिया है। चार इलायची को मैंने पीस के उसका पाउडर बना लिया था। अब हमारा ब्रेड क्रम्स गाढ़ा हो गया है, धीरे धीरे बिल्कुल क्रीम की तरह लग रहा है। तो उसको उतार के हम ठंडा कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं मिक्सर ग्राइंडर ली हूँ जिसमें मैं आधा कटोरी क्रीम डाल रही हूँ। ये दूध के ऊपर जो मलाई जम जाती है उसी मलाई को मैंने लिया है। तो आप कोई सा भी क्रीम इसमें डाल सकते हैं। अब जो हमारा बैटर है ब्रेड का उसको हम डाल लेंगे और क्रीम के साथ इसको चर्न कर लेंगे। तो बहुत ही जल्दी ये बन के तैयार होता है। तो चर्न करने से पहले इसमें हम डालेंगे वनीला एसेंस। इसके फ्लेवर के लिए अगर आपके पास नहीं है तो खाली इलायची पाउडर भी यहाँ पे डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने चर्न कर लिया है। आप देख सकते हैं बिल्कुल क्रीमी टेक्सचर आ गया है, बिल्कुल क्रीम की तरह लग रहा है। तो अब इसको हम जमाएंगे। तो यहाँ पे मैंने एक प्लास्टिक का टिफ़िन लिया है। आप किसी भी मोल्ड या बाउल में भी इसको जमा सकते हैं। तो ऊपर से हम लगा देंगे फॉयल पेपर। आप फॉयल पेपर के जगह पे कोई भी पॉलीथीन पतला वाला लगा सकते हैं। यहाँ पे पॉलीथीन लगाना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये आइसक्रीम अच्छा जम के नहीं तैयार होगा। तो मैं चार घंटे के लिए फ्रिज में रख दी थी। चार घंटे के बाद जब मैंने खोल के देखा तो आप देख सकते हैं आइसक्रीम कितना अच्छे से जम के तैयार हुआ है। तो अब इसको हम सर्व कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है कटोरी। अब कटोरी से निकालते हुए हम इसको सर्व कर लेंगे। तो आपको जैसे सर्व करना है यहाँ पे आप सर्व कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे बाउल में लिया है और बाउल में लेने के बाद मैं इसको रख दूँगी प्लेट में। तो ये हमारी आइसक्रीम बहुत ही टेस्टी बन के तैयार है। तो फ्रेंड्स एक बार ज़रूर आप भी ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छी बनी थी ये आइसक्रीम। तो वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। ऊपर से मैं रख दूँगी बादाम गार्निशिंग के लिए। अब अब इसको हम सर्व कर लेंगे। तो I hope आपको मेरी ये recipe पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नई recipe के साथ। Thanks for watching, bye bye.